Welcome back to my channel Nishoo. अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो।
अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Nishoo. अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो, शेयर कर लो, कमेंट कर लो, सब कुछ एक साथ कर लो, ढेर सारा प्यार निछावर कर लो। आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रही हूँ कि आप फेस लिफ्ट कैसे कर सकते हो, ठीक है। पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को gua sha और Jade roller, नहीं सिर्फ Jade roller यूज़ करना सिखाया था। तो काफ़ी सारी लड़कियां बोल रही थी हमें तरीका बताएं ठीक तरीके से किस तरह से यूज़ होता है। तो ये बिफोर है, ठीक है, और आफ्टर मैं साथ में आपको दिखा रही हूँ, ये देख लीजिए आफ्टर है मसाज करने के बाद। सो
सो ये एक किट है जिसमें gua sha, Jade roller और आई रोलर आता है। एंड ये आपको कहाँ से मिलेगा मैं देखूँगी, अगर मुझे लिंक मिल गई मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूँगी। अगर आपके पास ये तीनों चीज़ें नहीं हैं तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आप अपने हाथों के साथ भी फेस लिफ्ट मसाज कर सकते हो। सो ये है भाई Jade roller, दोनों साइड इसके कुछ दिखते हैं इस तरह से हैं।
दूसरी बहुत ज़रूरी बात कि इसको आप दिन में दो बार यूज़ करते हो, सुबह में भी और रात में भी। फिर है ये आई रोलर, ये अंडर आइज़ की पफिनेस रिमूव करने के लिए है। ये है gua sha, ये चाइनीज़ स्क्रेपिंग टेक्निक के लिए यूज़ किया जाता है, बॉडी मसाज के लिए। फेस पर ये बहुत ही जेंटली यूज़ होता है।
डॉगी को करें इग्नोर, ओरिजिनल और फेक कैसे पता लगेगा? आपने फेस पर इसको इस तरह से रखना है और ठंडा अगर फील हो बर्फ़ की तरह तो बस ये ओरिजिनल है। फेशियल ऑयल मैं यहाँ पे Iq organic का यूज़ कर रही हूँ। ये सर्दी की वजह से जम जाता है तो इसको थोड़ा सा गर्म करने के बाद मैं कुछ ड्रॉप्स अपने फेस पर अप्लाई करूँगी। आप किसी ब्रांड का भी फेशियल ऑयल यूज़ कर सकते हो, ज़रूरी नहीं कि यही यूज़ करो, लेकिन ज़रूरी ये बात है कि ठीक चीज़ यूज़ करो अपने फेस पर।
सो ये सीरम मेरी तरफ से रिकमेंडेड है भाई, ये आपकी स्किन को यूथफुल, ग्लोइंग एंड ब्राइटनिंग बनाता है। सो मैंने कुछ ड्रॉप्स लिए, अप्लाई किया एंड इसके बाद हम Jade roller से इसके ऊपर मसाज करेंगे। Jade roller को यूज़ करने का सिर्फ एक ही तरीका है, इसको अपवर्ड डायरेक्शन में आपने यूज़ करना है। लेकिन अगर आपके पास ये नहीं है तो मैं आपको हाथों से मसाज कैसे करते हैं वो टेक्निक आपको बता देती हूँ। आपने अपने हाथ को वी शेप में बनाना है, बड़ी फिंगर जो आपका थंब उसको जॉ लाइन के नीचे रखना है और कान के करीब लेके जाना है, अपवर्ड डायरेक्शन में इस तरह से मसाज करना है, ठीक है। एंड वो सब फटाफट जल्दी जल्दी कर लेते हैं, लेकिन आपने अपने फेस पर ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना, हल्का हल्का मसाज करना है अपवर्ड डायरेक्शन में। और फिर आती है फॉरहेड की बारी, जिनको बहुत सारे रिंकल्स होते हैं। फॉरहेड पे मेक श्योर कि आप उंगलियों की मदद से इस तरह से मसाज करो। देखो ये मसाज टेक्निक्स बहुत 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 ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं, लेकिन आपको इसको एटलीस्ट एटलीस्ट तीन से चार महीने करना होगा, तब ही आपको रिज़ल्ट नज़र आएगा।
अब बारी आती है गर्दन की, तो फेस का जब हमने अपवर्ड डायरेक्शन में मसाज कर लिया तो नेक का हम डाउनवर्ड डायरेक्शन में मसाज करेंगे। अगर आपको रिंकल्स वगैरह हैं नेक एरिया पे तो मेक श्योर के डाउनवर्ड डायरेक्शन में इसी तरह मसाज करें। अब बात यह है बारी Jade roller की, तो Jade roller को आप इस तरह से भी अपवर्ड डायरेक्शन में लेके जा सकते हो और इस तरह से भी, लेकिन मेक श्योर कि अपवर्ड डायरेक्शन में आप ऐसे लेके जाओ तो वापस ना लेके आओ, स्टार्टिंग पॉइंट से ही Jade roller को दोबारा अपवर्ड डायरेक्शन में लेके जाना है। आई के अराउंड इस तरह से मसाज करेंगे, फॉरहेड पे इस तरह से, ठीक हो गया। सो नेक एरिया के लिए हम ये वाली साइड यूज़ करेंगे, इसको हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, नीचे की तरफ लेके जाएंगे और दोबारा वापस नहीं लेके आएंगे, बल्कि स्टार्टिंग पॉइंट से ही स्टार्ट करके वापस नीचे लेके जाएंगे। इसका मसाज इसी तरह से करना है। उम्मीद है कि Jade roller को किस तरह से यूज़ करते हैं आप लोगों को आ गया होगा। कोई भी कन्फ्यूजन हो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछना है। Then ये Iq organic के कैफीन सीरम मैं आजकल यूज़ कर रही हूँ अंडर आइज़ के लिए, बेहतरीन है, बेस्ट है, मेरी तरफ से रिकमेंडेड है। Then आई रोलर को हम आई कॉर्नर से आउटवर्ड डायरेक्शन में इस तरह से लेकर जाएंगे और एंड पॉइंट पे हम इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे। Then puffiness के लिए हम इसको नीचे की तरफ से आउटवर्ड डायरेक्शन में लेके जाएंगे और अगेन प्रेस। आपने प्रेशर बहुत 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 लाइट रखना है। Jade roller हो गया या आई रोलर हो गया, ये आपके रिंकल्स वगैरह को रिमूव करता है, ये ब्लड सर्कुलेशन जो है वो इंक्रीज़ करता है, जिसकी वजह से आपके स्किन फीचर्स जो है वो इम्प्रूव होते हैं। अब बारी आती है gua sha की। gua sha जो है वो स्क्रेपिंग टेक्निक के लिए यूज़ किया जाता है, तो वहाँ पे प्रेशर बहुत ज़्यादा लगता है बॉडी पे, लेकिन फेस पर आपने प्रेशर बहुत लाइट रखना है। चिन एरिया पे मैंने इसको रखा, जो बड़े वाली साइड थी उसको आपने अंदर की तरफ रखनी है और फिर इसको इस तरह से लेते जाना है अराउंड your year और थोड़ा सा प्रेशर लगाना है। I hope I am making sense. Then ये जो gua sha का पेट है ना, <laughs> इससे आपने अपना फेस मसाज करना है, ठीक है, और आइज़ के अराउंड इस तरह से मसाज करना है। You can see के एकदम से लिफ्ट हो जाता है आपका फेस। एंड फॉरहेड के लिए आपने ये वाली साइड को यूज़ करना है। भाई फॉरहेड पे रिंकल्स हैं या जो बहुत गुस्सा करते हैं उनके यहाँ पे रिंकल्स आ जाते हैं, तो इसको इस तरह से लेकर ऊपर की तरफ इस तरह से लेके जाना है। मज़े की बात यह है कि मर्द हज़रात औरतें इनको दोनों यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आइज़ के लिए कुछ इस तरह से इसको यूज़ करना है मसाज करते हुए, एंड नेक एरिया के लिए ये वाली साइड को यूज़ करना है डाउनवर्ड डायरेक्शन में। फिर मैं क्या करती हूँ, मैं जब मसाज कर लेती हूँ फिर उसके बाद नीम गर्म पानी में एक कपड़े को लेकर या टॉवल को लेकर उससे अपने फेस को साफ़ कर लेती हूँ। टोनर लगा लिया म्यूसिन का, फिर है Iq organic का विटामिन सी। ये मैं रात की रूटीन आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ।
विटामिन सी बहुत अच्छा है आपकी स्किन को ब्राइटन अप करने के लिए। अगर आपकी स्किन अनइवन है या डार्क स्पॉट्स हैं तो उसके लिए बेहतरीन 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 है। कुछ ड्रॉप्स लेंगे और उसको स्किन पर इस तरह से अप्लाई कर लेंगे एंड इसके ऊपर क्रीम भी अप्लाई करेंगे, ठीक है। एंड क्रीम लगाने से पहले हम भाई आई सीरम अप्लाई करेंगे। Iq organic का ही मैं अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पे, ये मुझे बहुत पसंद है। और उसके बाद हम क्रीम अप्लाई करेंगे और फिर सो जाएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। तमाम डिटेल्स जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को मिलेंगी। शब खैर, क्योंकि अनाबिया उठ गई है और वो रो रही है और मैंने भाग के उसको वापस सुलाना है। अगर ना सोई तो फिर मैं भी पूरी रात जग के रहसा। तो भाई बहुत बहुत शुक्रिया प्यार मोहब्बत के लिए और मेरी तरफ से भी बहुत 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 सारा प्यार। गुड नाइट, शब खैर, अल्लाह हाफिज़।